हेलो फ्रेंड्स, मैं प्रदीप स्वागत करता हूं आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पर। फ्रेंड्स, ssc ने head constable in Delhi police examination 2022 भर्ती का नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। और अगर आप AWO यानी कि assistant wireless operator और TPO यानी कि tele printer operator के लिए अप्लाई करना चाहते हो तो आज का ये वीडियो देखना आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है, क्योंकि आज के इस वीडियो में इस भर्ती से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है वो आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। जैसे कि इस भर्ती के लिए सैलरी कितना है, सीट कितना है, एज लिमिट कितना है, एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या है, इस भर्ती के लिए आपको कितना पेमेंट करना पड़ेगा और इसके साथ ही जितने भी और इन्फॉर्मेशन है वो सारे आपके साथ शेयर करने वाला हूं। तो अगर आज का ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगे तो सब्सक्राइब करके जुड़े रहें हमारे साथ। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो आइए सबसे पहले इस भर्ती के लिए इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में जानते हैं। तो अगर आप इस भर्ती के लिए इंटरेस्टेड हैं और इस भर्ती के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो ऑनलाइन एप्लीकेशन सबमिट करने का जो डेट है वो है 8 जुलाई 2022 से लेकर 29 जुलाई 2022 तक। बात करें कमीशन के द्वारा ऑनलाइन एप्लीकेशन रिसीव करने के लास्ट डेट और टाइम का, तो ये है 29 जुलाई 2022 के रात के 11 बजे तक। अगर आप ऑफलाइन चालान जनरेट करना चाहते हैं तो इसके लिए भी लास्ट डेट और टाइम 29 जुलाई 2022 के रात के 11 बजे तक है। इसके साथ ही अगर आप ऑनलाइन फी पेमेंट करना चाहते हो तो इसके लिए लास्ट डेट और टाइम है 30 जुलाई 2022 के रात के 11 बजे तक। अगर आप बैंक से चालान के थ्रू पेमेंट करना चाहते हैं तो इसके लिए लास्ट डेट 30 जुलाई 2022 है। तो आप 30 जुलाई 2022 तक बैंक के किसी भी वर्किंग आवर में जाके इसके लिए पेमेंट कर सकते हो। अब बात आता है एप्लीकेशन फॉर्म करेक्शन करने का। तो अगर आपने ऑनलाइन एप्लीकेशन के टाइम मिस्टेक किया है और अपने एप्लीकेशन में कोई गलत इंफॉर्मेशन डाल दिया है और आप उसे करेक्शन करना चाहते हैं तो आप 2 अगस्त 2022 के रात के 11 बजे तक करेक्शन कर सकते हैं। इसके लिए कमीशन के द्वारा जो भी फी होगा उसका पेमेंट करके आप करेक्शन कर सकते हैं। इसके साथ ही आपको यह भी बता दूं कि इसके कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन अक्टूबर 2022 में होने वाला है। अब आइए बात करते हैं कि अगर आप इस भर्ती के लिए अप्लाई करते हो और आपका सिलेक्शन हो जाता है तो आपको सैलरी कितना मिलेगा। तो इस भर्ती के लिए जो पे मैट्रिक्स रखा गया है वो पे लेवल 4 के अनुसार 25,500 से लेकर 81,100 तक है। बात करें इस भर्ती के वैकेंसीज का, तो इस भर्ती के वैकेंसीज को तीन कैटेगरी में बांटा गया है, ओपन, एक्स सर्विसमैन और डिपार्टमेंटल। तो सबसे पहले देखते हैं ओपन कैटेगरी को। तो Head Constable AWO और TPO मेल कैंडिडेट्स के लिए जनरल के 171, इकोनॉमिक वीकर सेक्शन के लिए 46, अदर बैकवर्ड कास्ट के लिए 102, शेड्यूल कास्ट के लिए 86 और शेड्यूल ट्राइब के लिए 54 सीट है। यानी कि ओपन कैटेगरी के टोटल चार सौ उनसठ सीट है। अब बात करते हैं एक्स सर्विसमैन के लिए, तो इसके यूआर के लिए 21, ईडब्ल्यूएस के लिए 6, ओबीसी के लिए 13, एससी के लिए 10 और एसटी के लिए 7, यानी कि टोटल एक्स सर्विसमैन के सत्तावन सीट है। बात करते हैं डिपार्टमेंटल का, तो इसके यूआर के लिए 21, ईडब्ल्यूएस के लिए 6, ओबीसी के लिए 13, एससी के लिए 10 और एसटी के लिए 7, यानी कि डिपार्टमेंटल के भी टोटल सत्तावन सीट है। अगर मेल के टोटल सीट का बात किया जाए तो यह है पाँच सौ तिहत्तर। बात करें Head Constable AWO और TPO के फीमेल कैंडिडेट्स के सीट का, तो इसे दो कैटेगरी में बांटा गया है, ओपन और डिपार्टमेंटल। ओपन कैटेगरी के जनरल कैंडिडेट्स के लिए छियानवे, ईडब्ल्यूएस के लिए 26, ओबीसी के लिए सत्तावन, एससी के लिए सैंतालीस और एसटी के लिए 30, यानी कि ओपन कैटेगरी के टोटल दो सौ छप्पन सीट हैं। बात करें डिपार्टमेंटल का, तो इसके जनरल के 11, ईडब्ल्यूएस के 3, ओबीसी के 6, एससी के 5 और एसटी के 3, यानी कि टोटल डिपार्टमेंट के 28 सीट हैं। बात करें Head Constable के फीमेल कैंडिडेट्स के टोटल सीट का, तो ये है दो सौ चौरासी। बात करें नेशनलिटी का, तो अगर आप इंडिया से हो तभी आप इस भर्ती के लिए अप्लाई कर सकते हो। अगर आप इंडिया को छोड़कर दूसरे किसी कंट्री से हो तो आप इस भर्ती के लिए अप्लाई नहीं कर सकते हो, यानी कि सिर्फ इंडियन सिटीजन ही इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो आइए बात करते हैं इस भर्ती के लिए एज लिमिट का। तो जो भी कैंडिडेट इस भर्ती के लिए अप्लाई करना चाहते हैं उनका एज 1 जुलाई 2022 को 18 साल से लेकर 27 साल के बीच में होना चाहिए, यानी कि जिन कैंडिडेट का डेट ऑफ बर्थ 2 जुलाई उन्नीस सौ पंचानवे से पहले का और 1 जुलाई 2004 से बाद का हो, वो इस भर्ती के लिए अप्लाई नहीं कर सकते हैं। इसके साथ ही इस भर्ती के लिए एज में छूट भी दिया गया है, जैसे कि एससी एसटी के लिए 5 साल, ओबीसी के लिए 3 साल, एक्स सर्विसमैन के लिए 3 साल, स्पोर्ट्समैन और स्पोर्ट्स वोमेन के लिए 5 साल और 10 साल का छूट दिया गया है। दिल्ली पुलिस के डिपार्टमेंटल कैंडिडेट जो यूआर के अंडर आते हैं उसे 40 साल, ओबीसी को 43 साल, एससी एसटी को 45 साल। इसके साथ ही अनरिजर्व कैटेगरी के विधवा या तलाकशुदा महिला के लिए 35 साल, ओबीसी कैटेगरी के विधवा या तलाकशुदा महिला के लिए 38 साल और एससी एसटी कैटेगरी के विधवा या तलाकशुदा महिला जिनका एज 40 साल तक भी हो गया है वो भी इस भर्ती के लिए अप्लाई कर सकते हैं। बात करें इसके एजुकेशन क्वालिफिकेशन का, तो जो भी कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई करना चाहते हैं वे साइंस और मैथ के साथ टेन प्लस टू पास किया हुआ होना चाहिए, यानी कि इंटर पास किया हुआ होना चाहिए साइंस और मैथ के साथ, या mechanic cum operator electronic communication system के ट्रेड में नेशनल ट्रेड सर्टिफिकेट होना जरूरी है। इसके साथ ही एनसीसी सर्टिफिकेट होल्डर्स के कैंडिडेट्स को बोनस मार्क्स भी मिलेंगे। तो ऐसे कैंडिडेट जिनके पास एनसीसी के सी सर्टिफिकेट है उनको टोटल मार्क्स का 5%, जिनके पास एनसीसी बी सर्टिफिकेट है उनको टोटल मार्क्स का 3% और जिनके पास एनसीसी का ए सर्टिफिकेट है उनको टोटल मार्क्स का 2% बोनस में दिया जाएगा। अब बात करें वेटेज ऑफ एडिशनल मार्क्स का, तो ऐसे कैंडिडेट जिनको राष्ट्रीय रक्षा यूनिवर्सिटी यानी कि आरआरयू से डिग्री या पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा सर्टिफिकेट मिला है, उनको कुछ एडिशनल मार्क्स दिए जाएंगे। तो जिन्हें डिस्टिंक्शन क्लास का सर्टिफिकेट मिला है उन्हें एग्जाम के टोटल मार्क्स का पाँच परसेंट, जिन्हें फर्स्ट क्लास मिला है उन्हें एग्जाम के टोटल मार्क्स का चार परसेंट, जिन्हें सेकेंड क्लास मिला है उन्हें एग्जाम के टोटल मार्क्स का तीन परसेंट और जिन्हें पास क्लास मिला है उन्हें एग्जाम के टोटल मार्क्स का दो परसेंट एडिशनल मार्क्स दिया जाएगा। अब बात करें एप्लीकेशन फी का और पेमेंट करने के मोड का, तो जो भी कैंडिडेट इस भर्ती के लिए अप्लाई करना चाहते हो उन्हें सौ रुपये का पेमेंट करना होगा। इसके साथ ही जितने women candidates, SC candidate, ST candidate और एक्स सर्विसमैन के कैंडिडेट होंगे उन्हें कोई भी फी पेमेंट नहीं करना है, यानी कि उन्हें फी के लिए छूट दिया गया है। पेमेंट आपको ऑनलाइन पे करना है। इसके लिए आप भीम UPI, net banking, Visa, Mastercard, Maestro, RuPay credit या डेबिट कार्ड, इन सभी चीजों का यूज कर सकते हैं। अगर आप कैश से पेमेंट करना चाहते हो तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में जाकर चालान के थ्रू पेमेंट कर सकते हो। पेमेंट करने का लास्ट डेट 30 जुलाई 2022 के रात के 11 बजे तक है। इसके साथ ही आपको यह भी बता दूं कि अगर आपने एक बार ऑनलाइन पेमेंट कर दिया तो आपका पेमेंट रिफंड नहीं किया जाएगा। अब आइए बात करते हैं एग्जामिनेशन मोड का। तो इस भर्ती के लिए सक्सेसफुली एप्लीकेशन सबमिट करने के बाद ssc के द्वारा 100 मार्क्स का एक कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन लिया जाएगा। इसके बाद दिल्ली पुलिस के द्वारा physical endurance and measurement test लिया जाएगा, यानी कि पीई एंड एमटी टेस्ट लिया जाएगा। इसके बाद दिल्ली पुलिस के द्वारा ट्रेड टेस्ट लिया जाएगा और लास्ट में आपसे इंग्लिश वर्ड का और कंप्यूटर के बेसिक नॉलेज का टेस्ट लिया जाएगा। और जितने भी टेस्ट लिए जाएंगे उन सारे टेस्ट में आपको क्वालिफाई करना जरूरी है। अब बात करते हैं कि आपके सीबीटी में कौन-कौन सब्जेक्ट से कितने क्वेश्चंस और कितने मार्क्स के क्वेश्चन आने वाले हैं। तो आपके सीबीटी में जनरल अवेयरनेस के 20 क्वेश्चन, जनरल साइंस के 25 क्वेश्चंस, मैथमेटिक्स के 25 क्वेश्चंस, रीजनिंग के 20 क्वेश्चंस और कंप्यूटर फंडामेंटल जैसे कि MS Excel, MS Word, communication, internet, WWW और वेब ब्राउजर इत्यादि से 10 क्वेश्चन, यानी कि टोटल 100 क्वेश्चंस और सभी क्वेश्चन एक एक नंबर के होने वाले हैं। तो आइए अब बात करते हैं फिजिकल एंड्योरेंस टेस्ट का। तो physical endurance test male candidates के लिए इस तरह है। तो ऐसे कैंडिडेट जिनका एज 30 साल तक है उन्हें 7 मिनट के अंदर 1600 मीटर का रेस कंप्लीट करना होगा। उनके लिए लॉन्ग जंप 12.5 फीट का होगा और हाई जंप 3.5 फीट का होगा। ऐसे कैंडिडेट जिनका एज 30 से 40 साल के बीच में है उनको 1600 मीटर का रेस 8 मिनट में कंप्लीट करना होगा। उनके लिए लॉन्ग जंप 12.5 फीट का होगा और हाई जंप 3 फीट 3 इंच का होगा। और ऐसे कैंडिडेट जिनका एज 40 साल से ज़्यादा है उनको 1600 मीटर का रेस 9 मिनट में कंप्लीट करना है। उनके लिए लॉन्ग जंप 10.5 फीट का होगा और हाई जंप 3 फीट का होगा।
अब बात करें फीमेल के लिए फिजिकल इंडोरेंस टेस्ट का, तो ऐसे कैंडिडेट जिनका एज 30 साल तक है उन्हें 5 मिनट में 800 मीटर का रेस कंप्लीट करना है। उनके लिए लॉन्ग जंप 9 फीट का है और हाई जंप 3 फीट का है। ऐसे कैंडिडेट जिनका एज 30 से 40 साल के बीच में है उनको 800 मीटर का रेस 6 मिनट में कंप्लीट करना है। उनके लिए लॉन्ग जंप 8 फीट का है और हाई जंप ढाई फीट का है। और ऐसे कैंडिडेट जिनका एज 40 साल से ज़्यादा है उनको 800 मीटर का रेस 7 मिनट में कंप्लीट करना है। उनके लिए लॉन्ग जंप 7 फीट का है और हाई जंप 2 फीट 3 इंच का है। अब बात करें फिजिकल मेजरमेंट का, तो मेल कैंडिडेट्स के लिए हाइट 170 सेंटीमीटर चाहिए। इसके साथ ही कुछ कुछ जगहों के लिए हाइट में 5 सेंटीमीटर का छूट भी दिया जाएगा। कौन कौन से एरिया के लिए छूट दिया जाएगा ये इस नोटिफिकेशन में यहाँ दिया हुआ है। इसके साथ ही मेल कैंडिडेट्स के लिए चेस्ट का साइज मिनिमम 4 सेंटीमीटर एक्सपेंशन के साथ इक्यासी सेंटीमीटर से लेकर पचासी सेंटीमीटर के बीच में होना चाहिए। चेस्ट के साइज में भी कुछ कुछ जगह के कैंडिडेट्स को 5 सेंटीमीटर का रिलैक्सेशन मिलेगा। अब बात करें फीमेल कैंडिडेट्स का, तो फीमेल कैंडिडेट्स के लिए हाइट एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर रखा गया है और कुछ खास प्लेस के फीमेल कैंडिडेट्स के लिए भी हाइट में 5 सेंटीमीटर का छूट दिया गया है। और इसके साथ ही इस भर्ती के लिए अप्लाई कर रहे कैंडिडेट्स को फिजिकली फिट होना चाहिए, उन्हें अच्छे से सुनाई देना चाहिए, उनको कोई बीमारी नहीं होना चाहिए या उनके शरीर में कोई डिफेक्ट नहीं होना चाहिए। बात करें उनके आंखों का, तो ग्लास के साथ उनका आंख सिक्स बाई सिक्स होना चाहिए। और ऐसे कैंडिडेट जिनका आंख चश्मे के साथ भी सिक्स बाई सिक्स नहीं पाया जाएगा उनको इस भर्ती के लिए एलिजिबल नहीं माना जाएगा। आज के इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आज का ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर करें। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को दबा के ऑल को सेलेक्ट कर दे ताकि इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। धन्यवाद।